Hello everyone, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। Welcome back to GHAZIABAD'S BLOOMING CHANNEL। और सबसे पहले आप सभी लोगों को मकर संक्रांति की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी इंस्टेंट रेसिपी की वीडियो लेकर आई हूँ, जो रेसिपी gajar ka halwa आप सभी लोगों को बहुत पसंद है, पर इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है गाजर को घिसने की, साफ़ करने की, जिसमें बहुत टाइम लगता है। तो मैं एक ऐसी रेस, इसकी एक ऐसी recipe share kar rahi hun जिससे आप जितनी जल्दी चाहें इंस्टेंट हलवा बनाकर रेडी कर सकते हैं, बिना ज़्यादा टाइम लगाए। ये एक गाजर मैंने छील ली है, ये लगभग डेढ़ किलो गाजर है जिनको मैंने धो के साफ़ कर लिया था और अब इनको छील छील भी दिया है और छीलने के बाद भी धो लिया था। ये देखिए, इनको मैंने सिंपल से नॉर्मल पीसेस कट कर लिए हैं। इन्हें कोई ग्रेड नहीं करना है, कोई टाइम और मेहनत नहीं लगानी है। बस जैसे कि आप सब्जी के लिए गाजर कट करते हैं वैसे ही इन गाजरों को मैंने कट कर लिया है। और ग्रेड करने में बहुत ज़्यादा टाइम होता है, बहुत थकान हो जाती है। तो ये है कि इससे हमारा टाइम जो है काफ़ी सेफ हो जाएगा और हमें मेहनत भी कम लगेगी। और ये दस बारह हरी इलायची ले ली है। इलायची से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और जो हलवा होता है उसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप कोई भी मिठाई बनाएं उसमें कोई ड्राई फ्रूट्स भले ही डालें ना डालें, लेकिन इलायची ज़रूर डालें। और ये मैंने कूकर रख दिया है इसमें और थोड़ा सा ये वन स्पून जो है देसी घी डाला है। अब इस देसी घी में जो मैंने हरी इलायची साफ़ करी थी उसके दाने डाल दिए। ये दाने पहले डालने से क्या होता है, जब ये दाने चिटक जाते हैं घी में तो हम जो हलवा बनाते हैं ना उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये जो हलवा मैं आपको बना बता रही हूँ ये इतनी जल्दी बन जाएगा कि घर में अगर अचानक से मेहमान भी आ जाएं तो जितनी देर में आपकी बातचीत होगी उतनी देर में ये हलवा जो है बन के रेडी हो जाएगा, बिना ज़्यादा समय लगाए। तो ये देखिए, मैंने जो इसके टुकड़े काटे थे, गाजर के जो पीसेस करे थे, ये सब मैंने कूकर में डाल दिए हैं। इलायची भी डाल दी थी देसी घी में। और उसके बाद बस इसको थोड़ा सा उलट पुलट करके ऐसे मिक्स कर देना है, घी जो डाला था उसमें घी में। और इसमें अभी दूध है, शक्कर है, कोई भी चीज़ अभी नहीं डालनी है। बस इसको ऐसे ही चला करके इसके बाद इस पर लिड लगा देनी है हमें और लो टू मीडियम फ्लेम पर रख करके इसमें दो सीटी देनी है।
लो टू मीडियम फ्लेम में रखने के बाद इसमें दो सीटी देनी है, जिससे कि जो है हमारा जो गाजर है ये काफ़ी अच्छे से गल जाएगी। और ये देखिए पाँच मिनट लगे हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, पाँच मिनट में दो सीटियाँ आ गई हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से जो गाजर है ये एकदम गल गई है। बस हम ये स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा सा इसको मैश कर लेंगे, जिससे कि जो पीसेस हैं और छोटे-छोटे हो जाएंगे। ये देखिए कितने अच्छे पीस गल से गए। मैंने ये देखिए आपको हाथ से लेके दिखाया है एकदम आराम से, और कितने अच्छे से देखिए मैश हो गए हैं। और यही अगर आप कढ़ाई में बनाएंगे तो कितना टाइम लगता है, कम से कम एक घंटा लग जाएगा आपको इस तरीके से उन्हें मैश करने में। और कूकर में बनाने में कितनी जल्दी से बन गए। और ये लगभग डेढ़ लीटर दूध है, जितना गाजर होगी उतना ही दूध इसमें पड़ेगा। और दूध में मलाई भी थी तो आप मलाई भी इसी में डाल दीजिए, वो भी घी सा बन जाएगा, तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ज़रूरी नहीं है कि हलवा, बहुत लोगों को कहते हैं कि खोए में पसंद होता है, दूध में नहीं पसंद होता है, लेकिन आप इस तरीके से अगर हलवा बनाएंगे तो वाकई में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब हलवा बनेगा। और गैस ही नहीं कर पाएंगे कि जो हलवा है ये खोए में बना है कि देसी घी में बना है। और आप अपने घर में बना के सबको खिलाएंगे, सबको बहुत ही पसंद आएगा। बस इस तरीके से अब हमें गैस को लो फ्लेम पर रख करके जब तक ये दूध जो है पूरी तरीके से गाजर एब्जॉर्ब नहीं कर लेती, दूध गाढ़ा होके सूख नहीं जाता है, हमें इसे धीमी आंच में पकाना है। और ये जो थोड़े थिक पीसेस आपको दिख रहे हैं, ये जब तक हम धीरे धीरे आंच में पकते पकते बीच बीच में स्पैचुला की हेल्प से इसे हम प्रेस करते जाएंगे तो ये अपने आप ही बिल्कुल घुट जाएंगे। और इधर हमारा हलवा रेडी हो रहा है। तो ये मैंने रात के टाइम बनाया था, तो दूसरी तरफ मैंने ये प्रेशर कूकर रख दिया है। हमारे खाने की तैयारी भी साथ ही साथ कर लेते हैं। और आज मैं ये आलू टमाटर की सब्ज़ी बना रही हूँ, जिसमें मैंने वन टेबल स्पून ऑयल में थोड़े से सरसों के दाने, थोड़ा सा लहसुन और अदरक चॉप ग्रेट करके डाल दिया था। मैंने इससे पहले भी जो मेरा अहोई अष्टमी वाला वीडियो था उसमें मैंने जो भंडारा स्टाइल आलू टमाटर की सब्ज़ी होती है वो मैंने बनाई थी। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और वो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी। जैसे कि भंडारा होता है, मंदिरों में सब्जियां बनती हैं, सादी सब्जियां हींग जीरे की, तो आलू टमाटर की बहुत अच्छी बनी थी। तो ये हमारा अदरक लहसुन जो है भुन गया था। उसके बाद मैंने दो टमाटर को ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। और ये कुछ पत्तियां कसूरी मेथी की हैं जिनको मैंने हाथों से अच्छे से रब कर लिया है। कसूरी मेथी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है खाने का और बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। अब इसको भी हम टमाटर के साथ में ही भून लेते हैं।
ये देखिए टमाटर के साथ में भी भुन जाएगा तो इससे कसूरी मेथी से इतनी अच्छी सुगंध और इतनी अच्छी खुशबू आती है खाने में। और ये एक पिंच बराबर मैंने इसमें हल्दी डाली है, वो ज़्यादा हल्दी नहीं डालती हूँ क्योंकि उससे जो कलर है आलू टमाटर की सब्ज़ी का वो अजीब सा लाल सा आ जाता है। और हाफ़ स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है, हाफ़ स्पून गरम मसाला और एक स्पून धनिया पाउडर डाला है। और हाफ़ स्पून मैंने इसमें सौंफ डाली है, जो मसाले वाली सौंफ होती है। मसाले वाली सौंफ डालने से क्या होता है, इससे भी बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट आ जाता है और ये मसालों को जो है बैलेंस सा कर देती है। और ये देखिए हमारा पूरी जो ग्रेवी भुनकर रेडी हो गई है। और ये दो मीडियम साइज़ के आलू थे, ये मैंने पहले से कट करके रख लिए थे। अगर आप उबले आलू डालना चाहें तो उबले आलू भी डाल सकते हैं, फिर उसके लिए आपको सीटी का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। ये कच्चे आलू हैं तो मुझे इसमें दो तीन सीटियाँ देनी पड़ेंगी। और इनको भी बस देखिए मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है और दो मिनट के लिए इनको मसालों के साथ ही भून लिया था। और ये थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला है। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर गाढ़ी सब्ज़ी पसंद है तो कम पानी डालिए और थोड़ी सी पतली ग्रेवी वाली सब सब्ज़ी पसंद है तो पानी आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। और बस ये पानी डाल के भी मैंने मिक्स कर दिया है। इसके बाद और वन स्पून मैंने इसमें नमक भी डाल दिया था। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और ये देखिए हमारा गाजर ने दूध को एकदम एब्जॉर्ब कर लिया है और ये बिल्कुल दूध सूख गया है, एकदम गाढ़ा सा देखिए कितने अच्छे से घुट के बन गया है। और इस, इसी पॉइंट पर आकर के हमें चीनी मिलानी है। चीनी हमें पहले नहीं मिलानी है। अब दूध सूख गया है, इसके बाद जो है ये लगभग 400 ग्राम चीनी है। मीठा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब बस इसे पाँच मिनट और पकाना है। इसके बाद देखिए और इधर हमारा देखिए खाना भी बन रहा है, सब्जी बन के रेडी हो गई है और हमारे फुलके भी सिकने लगे हैं। तो हलवे के साथ साथ हमारा डिनर भी रेडी हो गया है। और ये देखिए इतनी जल्दी बन के तैयार हो गया है। इसमें बनने में बस आधा घंटा लगा था। आधे घंटे में हमारा gajarhalwa और बहुत ही टेस्टी और बढ़िया और इंस्टेंट बन के रेडी हो चुका है। और ऊपर से ये मैंने थोड़ा से बादाम जो है इनको कट करके रख डाल दिया है। और आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स जो भी पसंद हो आपको, आप वो भी डाल सकते हैं। और बस दो तीन मिनट तक इसको थोड़ा सा और घुमाना है, क्योंकि चीनी पड़ने के बाद थोड़ा सा जो चाशनी सी बन जाती है तो उसे भी सुखाना ज़रूरी होता ज़रूरी होता है। और ये देखिए हमारा कितना अच्छा गाजर का हलवा बनकर रेडी हो गया है और कितना देख पता भी नहीं चल रहा है, कोई कह नहीं सकता कि ये कूकर में बना है कि कढ़ाई में। और जब आप खाएंगे तो बिल्कुल एकदम HALWAI STYLE गाजर का हलवे का स्वाद आएगा। ये देखिए कितनी सुंदर रंगत आई है। थोड़े से ये बादाम मैंने ऊपर से भी इसके ऊपर डाल दिए हैं। और आप पिस्ता है, कोई और ड्राई फ्रूट है, काजू है, जो भी आपको पसंद हो वो भी आप इसके ऊपर डाल के सर्व कर सकते हैं। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, आप लोग एक बार इन सर्दियों में इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिएगा कितनी जल्दी बन के तैयार हो जाता है, बिना मेहनत और समय लगाए। और जब चाहेंगे आप तब इंस्टेंट ये हलवा बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। आप लोग प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और आप सभी लोगों को एक बार फिर से मकर संक्रांति की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका त्यौहार बहुत अच्छे से हो और आपका ये साल भी बहुत अच्छे से जाए। और जो भी आपकी खुशियाँ अधूरी रह गई हैं, मैं यही चाहूँगी, यही आशा करूँगी कि वो सारी खुशियाँ आपको इस साल मिले और ये साल आपका खुशियों से भरा हो, बहुत अच्छा हो। आप सब स्वस्थ रहें, खुश रहें और अपनी लाइफ को एंजॉय करें। और एक बार फिर से आपको संक्रांति की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। अपने नए वीडियो के साथ में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।